जय हिंद ऑल डिफेंस एस्पिरेंट्स। सो जैसा कि आप सबको पता है, NDA 2023 का एग्जामिनेशन, NDA 1 का एग्जामिनेशन अप्रैल के मंथ में शेड्यूल हुआ है। तो आप सब लोग जो भी कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं एग्जाम के लिए, they can apply in time. Tenth January is the last date, तो एग्जाम के लिए अप्लाई करें। और एग्जामिनेशन में आपने अपीयर होना है। Some of you might be well prepared, some of you might be in the process of preparation for your NDA examination. तो बहुत बार एक क्वेश्चन आता है कि NDA का एग्जामिनेशन है, 900 मार्क्स का पेपर होगा, तो उसमें से कितना स्कोर हमें करना है, what is the minimum score that we need to have, ताकि हम जो है वो सेफली जो है वो एग्जाम को जो है वो क्लियर कर सकें। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस uh, करने जा रहे हैं लास्ट फाइव इयर्स की जो NDA एग्जामिनेशन की कट ऑफ्स रही थी, वो हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। But before we actually go to the exam cut offs, so I would like to discuss exam pattern. वैसे तो आपको पता होगा एग्जाम का पैटर्न क्या रहता है। आपके दो एग्जामिनेशंस होने हैं, one be for one will be for mathematics, right. Important रहता है, two two and half hour का एग्जामिनेशन होता है, और सबसे ज्यादा चैलेंज जो बच्चों को आता है वो मैथमेटिक्स के सेक्शन में ही रहते हैं। सो वन ट्वेंटी क्वेश्चन रहते हैं, थ्री हंड्रेड मार्क्स का जो है वो इसका वेटेज रहता है। इंग्लिश की बात करें, फिफ्टी क्वेश्चंस, जीएटी का जो पेपर टू होता है उसमें से फिफ्टी क्वेश्चन इंग्लिश के रहते हैं, hundred question general knowledge. General knowledge में आपका history, geography, physics, chemistry, a bit of bio, a bit of current affairs, थोड़ा बहुत पॉलिटी और इकोनॉमी का, वो भी करंट से रिलेटेड चीजें पूछी जाती हैं, ठीक है। सो 600 मार्क्स का जो है वो आपका सेक्शन रहेगा, that is for GAT, and 300 marks का जो है वो मैथ्स का सेक्शन रहता है। ओवरऑल जो आपका written examination that will be of 900 marks. अब 900 में से कितने मार्क्स आपके लिए सफिशिएंट है ताकि जो है वो NDA में जो है वो आप एक तो आप, आपका एसएसबी के लिए भी कॉल आ जाए और जो फाइनल मेरिट बनती है उसमें भी आप जो है वो मेरिट इन रहे, उसमें भी चैलेंज ना आए। तो वो हम डिस्कस करने जा रहे हैं। So let's move ahead, next चलते हैं हम कट ऑफ्स की बात करते हैं। हम लास्ट फाइव इयर्स की कट ऑफ्स हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन, क्या चेंजेस आ रहे हैं पैटर्न में, ठीक है। सो आपके सामने है, यू कैन सी 2019 के एग्जामिनेशन से हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। 2019 में जो NDA का एग्जामिनेशन रहा उसमें आउट ऑफ 900 मार्क्स, जो ये रिटन एग्जामिनेशन की कट ऑफ है, 342 was the cut off out of 900 marks. 900 में से कितना कट ऑफ चाहिए था? 342 मार्क्स जिसने स्कोर कर लिए, ही got a call for SSB, right. तो 19 का जो NDA 2 का एग्जामिनेशन था 346 मार्क्स, थोड़ा सा फर्क था, ज्यादा डिफरेंस नहीं है बिकॉज एग्जामिनेशन की डिफिकल्टी लेवल से भी थोड़ा सा चेंजेस आते हैं। No doubt number of applicants जो है वो चेंज हुए, बहुत ज्यादा चेंज हुए। लास्ट अगर हम बात करें थ्री फोर इयर्स में नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स एकदम से बढ़े हैं। एक तो वुमेन्स के लिए जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए भी ओपन हुई है सीट्स, वो भी NDA में जा सकती हैं, तो फीमेल कैंडिडेट्स भी काफी ज्यादा इंक्रीज हुए हैं।
बट कट ऑफ में ज्यादा चेंज नहीं आया है, मैं ये बताना चाहता हूं आपको। 2020 का जो NDA का एग्जामिनेशन हुआ, the cut off was 355 marks, ये रिटन की कट ऑफ है। जो 2022 का NDA 2 एग्जामिनेशन था, कट ऑफ वाज 355 मार्क्स। 2021 में जो NDA 1 एग्जामिनेशन 343 मार्क्स, 355 मार्क्स, और 2022 का जो NDA 1 का एग्जामिनेशन था, कट ऑफ वाज 360 मार्क्स, राइट। 360 मार्क्स का जो है वो कट ऑफ इसमें रहा था। तो आउट ऑफ 900 समवेयर अराउंड आप 40% अगर आप रिटर्न में स्कोर कर लेते हो, देन यू गेट इनटू, मतलब you get a call for SSB interview. तो ज्यादा मुश्किल काम नहीं है, 40% ही स्कोर करना है आपको। क्या टारगेट लेना, 40% स्कोर करना है, कोई ज्यादा मुश्किल काम नहीं है, it's not a challenging one, but थोड़ा सा एक स्ट्रैटेजिकली आपको प्लान आउट करना पड़ेगा। सो, आने वाले वीडियोस में हमें डिस्कस करूंगा कि कैसे आप स्ट्रैटेजिकली इसको वर्कआउट कर सकते हो। पर सवाल यह है कि आपने अगर 360 मार्क्स स्कोर कर लिए हैं NDA के रिटन एग्जामिनेशन में, इज इट सफिशिएंट? क्या ये सफिशिएंट रहेगा स्कोर आपके लिए, या 360 से हमें ज्यादा स्कोर करना चाहिए? तो इसका जो आंसर है आपके साथ में ही है। जो फाइनल कट ऑफ जाती है, फाइनल कट ऑफ जो है दैट इज NDA प्लस एसएसबी दोनों को मिला के आपका 900 मार्क्स का NDA का एग्जामिनेशन रहेगा, प्लस 900 मार्क्स का ही आपका एसएसबी का इंटरव्यू रहता है। सो ओवरऑल जो, जो फाइनल कट ऑफ बनती है दैट इज आउट ऑफ 1800 मार्क्स। जो फाइनल कट ऑफ बनेगी वो 1800 मार्क्स में से बनेगी। तो 1800 में से जो है वो आपका MERIT LIST बनेगी, 1800 में से जो आप कितना स्कोर करते हैं। तो जो एसएसबी का इंटरव्यू है उसमें एक टेक्निकल पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। Out of 900 marks if you are recommended, जो भी कैंडिडेट रिकमेंड होता है मिनिमम स्कोर जो उसको मिलता है दैट इज अवार्डेड इज 360 मार्क्स, 360 नंबर मिनिमम तो उसको मिलते ही हैं। दैट इज वन थिंग कि 360 नंबर तो उसको मिलने ही मिलने हैं, राइट। बट 360 के अलावा अगर हम सोचें कि बहुत ज्यादा, जैसे रिटन एग्जामिनेशन की बात करें, ऐसे भी कैंडिडेट्स होते हैं 450, 500 स्कोर भी होता है उनका, 600 तक भी उनका रिटन एग्जामिनेशन में स्कोर चला जाता है, अच्छे कैंडिडेट्स है स्कोर। बट जो एसएसबी इंटरव्यू है, एसएसबी में आपको पता है कि रिकमेंड होना ही एक, एक बहुत बड़ी डील है, राइट। सो अल्टीमेटली जो स्टूडेंट्स का स्कोर होता है वो उसमें ज्यादा चेंजेस नहीं आते। 360 मिनिमम उसका बेंचमार्क है, मैक्सिमम स्टूडेंट्स के स्कोर 380 के आसपास होते हैं। 380 टू 400 की रेंज में जो है वो मैक्सिमम स्टूडेंट्स के स्कोर होते हैं। कुछ एक्सेप्शनल कैंडिडेट्स होते हैं उनके 410, 420, 425 के आसपास स्कोर चला जाता है, ठीक है। बट एसएसबी में ज्यादा वेरिएशन नहीं है। जैसे रिटन एग्जामिनेशन में 360 मिनिमम है सपोज, तो मैक्सिमम स्कोर जो है वो 600, 650, 700 तक भी चला जाता है, फाइन। बट वो एक्सेप्शनल केस है, वो तो रेंज बहुत ज्यादा है। एसएसबी में ज्यादा रेंज नहीं है। और एसएसबी में जब हम जाते हैं तो हमारा प्राइमरी एम होता है कि we should be recommended, right. Score की तो बात ही हम बाद में देखते हैं कि परफॉर्मेंस अच्छी होगी तो स्कोर थोड़ा ज्यादा हो जाएगा, परफॉर्मेंस थोड़ी सी एवरेज रहेगी, स्कोर थोड़ा कम हो जाएगा, but primary aim is to get recommended. तो उसमें हम लेके चलते हैं कि जस्ट मार्जिन के ऊपर, बॉर्डर के ऊपर भी हम रिकमेंड होते हैं, ठीक है। बिकॉज <coughs> एसएसबी का जो इंटरव्यू है, <coughs> देखो, जो एसएसबी का जो इंटरव्यू है उसमें बहुत सारी चीजें हमारे हाथ में नहीं भी होती हैं, right, because it's a group performance. Group के, ग्रुप में हमारा बिहेवियर कैसे रहता है वो भी मैटर करता है। जो NDA का written examination, that is individual performance, वो आपकी इंडिविजुअल परफॉर्मेंस है। आपका वो टू एंड हाफ आवर का मैथ्स का पेपर है, क्या करते हो individually, whatever you have learn, concept जो आपने लर्न किए हैं, जो आपने, अ, प्रैक्टिस क्वेश्चन प्रैक्टिस किए हैं, दैट विल डिफाइन कि उन टू एंड हाफ आवर्स में आप क्या करने वाले हो। Same is the case for GAT, English में, जीएस में, जनरल साइंस में आपने कितना प्रैक्टिस किया हुआ, कितना सिलेबस कवर किया हुआ, कितना डेप्थ में आपने स्टडी किया हुआ, दैट विल डिफाइन कि बेसिकली जो है वो आप कितना स्कोर कर पा रहे हो। But that is individual performance, आपने स्टडी किया और परफॉर्म किया, that's it, right. But it doesn't matter कि आपके ग्रुप में जो है वो बाकी आप आसपास वो हॉल में जो बैठे हुए उनकी परफॉर्मेंस ऐसे, वो मैटर नहीं करता है। सो अल्टीमेटली हमें दोनों को डिफरेंशिएट करना पड़ेगा कि रिटन की परफॉर्मेंस आपकी इंडिविजुअल है, वो आपके हाथ में काफी हद तक। जो एसएसबी की परफॉर्मेंस है, है आपके हाथ में, बट बहुत सारी चीजें जो है वो जो उस टाइम के ऊपर प्रैक्टिकल एनवायरनमेंट आपको मिलता है उस एनवायरनमेंट में परफॉर्म करना पड़ता है, ठीक है। सो कुछ आप अच्छा परफॉर्म करते हो, बट स्टिल uh, मैं ये लेके चलता हूं कि आप मिनिमम जो अगर इसमें 360 भी स्कोर करते हो, राइट, जो आपका एसएसबी है 360 भी स्कोर करते हो, तो फाइनल कट ऑफ, राइट, ये जो 704 कट ऑफ है ये फाइनल है उन कैंडिडेट्स के लिए जो कि फाइनली रिकमेंड हो रहे हैं। रिटन भी क्लियर है और एसएसबी भी क्लियर है, तो जो लास्ट कैंडिडेट है उसका स्कोर 704 बनता है, ठीक है। बट जैसे अगर आप देख पाए जो, अ, NDA का एग्जामिनेशन है, मैं इसको थोड़ा सा रब कर देता हूं, जो NDA का एग्जामिनेशन है तो उसमें, अ, 400 सीट्स रहती हैं हमारे पास इन टोटल, हमारे पास 400 सीट्स रहती हैं, right. So out of 400 seats, अ, जो कैंडिडेट जो है वो, अ, रिकमेंड होते हैं 400 सीट्स के लिए, that vary somewhere around 450 to 525।
450 से 525 के बीच में रेंज करते हैं, राइट। जैसे मैं अगर लेटेस्ट आपको बताऊं, ये जो NDA 1 है, NDA 1 के लिए 519, 519 candidates who have been recommended, 519 बच्चे जो है वो रिकमेंड हुए हैं, राइट। ये जो NDA 2 एग्जामिनेशन था इसके लिए 462 कैंडिडेट्स दे वर रिकमेंडेड। ये जो NDA 1 एग्जामिनेशन था there were 517 candidates they were recommended for this, right. So 517 rank जिस कैंडिडेट का था उसका स्कोर कितना था? 709। इसमें 462 रैंक जो बच्चे का था उसका स्कोर था 726। यहां पर 519 जो इसका रैंक था उसका स्कोर था 720, रिटन और एसएसबी मिला के। बट अब सीट्स कितनी है, how many seats we have? Practically देखें हम NDA के अंदर जो है वो वी हैव 400 सीट्स। तो इन 400 सीट्स के लिए जो है वो कंपटीशन है। तो अगर 519 कैंडिडेट्स अगर रिकमेंड हुए हैं तो उसमें से 400 ही ज्वाइन करेंगे, around 119 candidates they won't be getting the offer to join the NDA. तो अब 400 रैंक के लिए आपको कितना स्कोर चाहिए? अगर हम डिटेल लिस्ट के ऊपर जाएं, सो व्हाट वी फिगर आउट कि आउट ऑफ दिस 519 कैंडिडेट जो जिसका 400 रैंक है, ठीक है, जो last candidate who will get the offer to join NDA, उसका स्कोर जो है समवेयर अराउंड 760 मार्क्स रहता है। उसका स्कोर कितना रहता है? अराउंड 760 मार्क्स रहता है। तो अगर हम लेके चलें कि NDA का जो रिटन एग्जामिनेशन है उसका स्कोर एक तरफ रखते हैं और एसएसबी का अलग रखते हैं, तो एसएसबी में out of 760 you are able to just bare minimum 360 marks भी लेते हो, तो you need to score at least 400 marks in written examination, otherwise आपके मेरिट आउट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर 400 आपका स्कोर है, 100% यू आर इन, ठीक है, मेरिट आउट होने का चांस ही नहीं है उसमें कोई भी, राइट। अगर सपोज करो आपका रिटन में स्कोर जो है वो 300 से 80 आता है और आपका एसएसबी में स्कोर जो है दैट इज से 370 मार्क्स, तो ओवरऑल कितना बन जाएगा आपका 750 मार्क्स। बट 750 के ऊपर you are not very sure, आप श्योर नहीं हो कि आप जो है वो फाइनल मेरिट इन होंगे कि मेरिट इन कि मेरिट आउट भी हो सकते हैं, ठीक है। तो to be surely in, in the MERIT LIST हमें क्या करना है, जो चीज हमारे हाथ में है क्या है, रिटन एग्जामिनेशन। रिटन का गोल रखो कि मुझे 400 प्लस स्कोर करना है, राइट। और एसएसबी में डेफिनेटली अगर आप अब एसएसबी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं well and good, but otherwise in any case हम लेके चलते हैं कि 360 तो हम स्कोर करेंगे ही करेंगे एसएसबी में। तो 400 प्लस 360 760, I will be in the safe position.
Fine. तो अपना गोल कभी भी कट ऑफ पे नहीं रखना, अपना गोल कितना होना चाहिए, 400 प्लस। 400 की बजाय I would say 425 का गोल लेके चलो, 425 नंबर पर 20-25 नंबर ऊपर नीचे उस दिन जो हो सकते हैं, right. So let's fix up a goal कि मुझे 425 मार्क्स स्कोर करने हैं, 450 मार्क्स गर्ल्स के लिए स्पेशली आपको तो और ज्यादा एफर्ट करने की जरूरत है, राइट। सीट्स कम होती हैं गर्ल्स के लिए, so we need to make up more effort for that. तो 425, 450 की रेंज में अपना जो टारगेट सेट करो कि मुझे रिटन में इतना स्कोर करना है। Once we are recommended, uh, in SSB, definitely will make it to the final merit list. Fine, clear? तो इन चीजों का ध्यान रखें जो आप अपने फोकस करना, not 350, 360 is not your goal. अगर आप NDA में सीरियसली जाना चाहते हैं, 360 का गोल लेके जाओगे कुछ नहीं बनेगा, right. There is very high probability कि 370 नंबर आपने रिटर्न में लिए और आप मेरिट आउट हो गए। फाइन। तो सारा प्रोसेस करने के बाद ये बहुत डिसहार्टनिंग हो सकता है कि हम मेरिट में फिगर आउट नहीं कर रहे हैं, right. So, uh, I would say कि हम थोड़ा सा इस चीज को समझ के करें और, uh, get our focus on scoring 420, 425 marks. Fine. So uh, that was, uh, about a cutoff. And then, uh, if you want to go for your NDA के examination की preparation करनी है, we have very exclusive and focused program for you, uh, guys, right? Uh, यहाँ पर क्लासरूम प्रोग्राम की बात करूं मैं अगर, ठीक है, सो ओवरऑल, uh, 90 डेज का, ऑलमोस्ट 90 डेज हमारे पास एग्जामिनेशन के लिए 90 डेज का कंप्रीहेंसिव प्रोग्राम जो आपको अवेलेबल, uh, रहेगा Nimbus Defence Academy में, जिसके अंदर जो है वो डेली आपका, uh, मतलब, uh, 400 आवर्स का टोटल क्लासरूम कोचिंग है, डेली 5 आवर्स आपको जो डेडिकेटेड क्लासेस मिलेंगी। और स्पेशली जैसे मैथ्स की बात करें, डेली मैथ्स का 1.5 आवर का सेशन होता है along with the practice question that is given to your for your homework, right? So 6 days a week sessions रहते हैं, 600 plus topic test, जितना जो भी आपको टॉपिक होगा, जो भी क्लास में टीच किया जाएगा, साथ में ही जो आप वो उसका टॉपिक टेस्ट जो आप वो आपको प्रैक्टिस करने के लिए दिया जाता है। और once you are done with that topic, उसके बाद अलग से आपका जो है वो टेस्ट कंडक्ट किया जाता है। तो वी बिलीव कि conceptual understanding followed by practice followed by the doubt session that brings out the results. तो इसी पैटर्न के ऊपर हम वर्क करते हैं। This is one of the reason we are one of the highest result producer in North India, right? So ये एक डेडिकेटेड प्रोग्राम है जो हम कैंडिडेट्स को प्रोवाइड करते हैं, will get the best results. More than 60 sectional test, sectional test छोटे-छोटे टेस्ट होते हैं, जैसे मैथ्स का, मैथ्स का कैलकुलस का अलग से टेस्ट बन जाता है, ट्रिग्नोमेट्री का अलग टेस्ट बन जाता है, राइट। तो सिमिलरली जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, पूरी ज्योमेट्री है, coordinate geometry along with your, uh, vector and 3D, उसका अलग से एक सेक्शनल टेस्ट हो जाता है। तो once you are done with the section wise हम वर्क करते हैं। Once you are done with one section, you get a test for that and you will come to know कि आप ओवरऑल ज्योमेट्री के सेक्शन में कहां स्टैंड करते हो, कैलकुलस में कहां स्टैंड करते हो, ट्रिग्नोमेट्री में कहां स्टैंड कर रहे हो, अलजेब्रा में कहां स्टैंड कर रहे हो। So these are very helpful test.
नेक्स्ट है डाउट सेशंस वीकेंड्स के ऊपर जो भी व्हाट एवर मंडे टू आप सैटरडे तक जो भी आप स्टडी करते हो, सैटरडे को there will be one test जो एक्चुअल जो आपने स्टडी किया मंडे टू सैटरडे उसका टेस्ट होता है along with the doubt session. जो भी आपके डाउट्स हैं वो doubts are cleared on the Saturdays, right. और national level mock test series रहती है, ऑनलाइन भी होती है, ऑफलाइन भी होती है। 15 मॉक टेस्ट, 15 जो हम मॉक टेस्ट आपको जो है वो प्रोवाइड किए जाते हैं ऑन एक्चुअल पैटर्न। हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं दे डिवाइस द टेस्ट, जो एक्चुअल पेपर होता है उसी पैटर्न के ऊपर जो आप वो टेस्ट को डिवाइस करते हैं। You will have a feel factor कि यार एक्चुअल NDA का पेपर जो है बिल्कुल वैसा ही पेपर जो अब हमने सेट किया है। And once you sit in the test, जो आपका स्कोर आएगा, जो हमारे मॉक टेस्ट में स्कोर आता है, जो एक्चुअल में NDA में स्कोर आएगा, उसमें मुश्किल से पांच परसेंट का डिफरेंस रहता है। वो उस दिन का सेम डे की परफॉर्मेंस है वो भी मैटर कर जाती है अल्टीमेटली, ठीक है। So one of the best test series that we provide to you guys, right. और बुक्स हैं, स्टडी मटेरियल हमारे एक्सपर्ट्स ने जो डिवाइस किया है, ten books that is provided to you. And towards the end, मतलब सब कुछ सिलेबस हो गया आपका, आप ये टेस्ट के प्रैक्टिस हो गई, then afterwards this twenty days extensive revision session, जहां पर थोड़ा सा जो टेक्निकल चीजें होती हैं, जो कंसेप्चुअल पार्ट होता है, पेपर को अटेम्प्ट करने की जो स्ट्रैटेजीज होती हैं, all those things are discussed with you guys. So that is very helpful. Last में हम टारगेट NDA जो प्रोग्राम रहता है वो सभी बच्चों को प्रोवाइड किया जाता है। तो यू कम टू नो कि यार क्या छोटी छोटी शॉर्टकमिंग्स हैं, किन चीजों पे हमें एफर्ट करेंगे तो हमारा स्कोर जो है वो समवेयर अराउंड forty to fifty marks जो है वो इंप्रूव किया जाता है। बिकॉज व्हाट आई बिलीव कि अगर आप नॉर्मली आपका नॉर्मल जो लेवल है तो अगर 300 मार्क्स का है, राइट, या 400 मार्क्स का है, तो उस दिन आपकी परफॉर्मेंस 50 नंबर ऊपर नीचे हो सकती है just because of your temperament. 50 number ऊपर भी जा सकते हैं, 50 नंबर नीचे भी जा सकते हैं। सो वो सिर्फ एक चीज पर डिपेंड करता है कि आपका टेम्परामेंट, आपका थॉट प्रोसेस उस टाइम के ऊपर, उस उन, उन फाइव आवर्स में जो है वो आप किस तरह से बिहेव करते हो। सो वो टेम्परामेंट कैसे मेंटेन करना, वो टेम्पो कैसे मेंटेन करना है, that we discuss in the strategy, right. And then apart from this I would like to discuss few of the programs, right. एक तो हमारा जो डेडिकेटेड प्रोग्राम रहता है, right, somewhere around three three and half months का जो प्रोग्राम रहता है, दैट इज दिस, ठीक है। The study material, test series, notes, doubt session, everything is covered into this one, right. So ये उन बच्चों के लिए है जो जिनके पास थ्री मंथ्स का टाइम है, they have exam coming up in the next three months. Next जो है दैट इज जो बच्चे ऑफलाइन एक्सेस नहीं कर सकते उन बच्चों के लिए ऑनलाइन प्रोग्राम है, ठीक है, one of the best programs, right. और ऑनलाइन भी हम जूम के ऊपर टीच करते हैं, where you get the access कि आप टीचर्स के साथ वन टू वन कम्युनिकेट कर सको, कोई डाउट है, क्वेरीज है तो ऑन द स्पॉट आप पूछ सकते हैं, तो उसमें कोई डाउट या कंफ्यूजन नहीं रहता है। फाइन, जस्ट लाइक क्लासरूम, जैसे क्लासरूम में आप क्वेश्चन पूछते हो, डाउट है, you just raise your hand कि सर मुझे ये इसमें डाउट है, ये रिवाइज, ये रिपीट कर दो, या ये कंसेप्ट क्लियर नहीं है, तो सेम वे जूम के ऊपर जो है वो एक सीमलेस जो है वो आपकी क्लासेस कंडक्ट की जाती है, right. Rest of the features are same. Books इसमें भी ऑनलाइन प्रोग्राम में भी बुक्स हार्ड कॉपी जो आपके घर पे भेजी जाती है।
Fine. And then दो स्टूडेंट्स जो टेंथ या इलेवेंथ के बाद डेडिकेटेडली वन ईयर का प्रोग्राम करना चाहते हैं along with NDA along with SSB, तो उनके लिए भी हमारा प्रोग्राम रहता है। That is along with schooling, that is PCM, non medical वाले कैंडिडेट्स ही हम इसमें एडमिट करते हैं। तो पीसीएम, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ की uh, जो ट्यूशंस हैं या बोर्ड की क्लासेस हैं उसके साथ में NDA प्लस एसएसबी की प्रिपरेशन। एसएसबी के अंदर जैसे आपका कम्युनिकेशन स्किल है, आपकी हॉबीज हैं, स्पोर्ट्स है, extra curricular activities, all those things are covered under this, right. And then along with this आपके जो हॉस्टल में जो प्रॉपर आपको एनवायरनमेंट मिलता है जिसके अंदर जो आप अपना स्टडीज के ऊपर फोकस कर सकते हो, अपने इंडिविजुअल ग्रूमिंग के ऊपर जो आप फोकस कर सकते हो। सो दैट इज अ वेरी मतलब हमारा एलीट और ये फ्लैगशिप प्रोग्राम है, that is school integrated program, that is one year का भी होता है, टू इयर्स का भी होता है। कुछ स्टूडेंट्स टेंथ के बाद आते हैं, वो टू इयर्स का प्रोग्राम लेते हैं, ठीक है, और कुछ स्टूडेंट्स जो है वो after one year they come and join, right, eleventh के बाद ज्वाइन करते हैं, तो, तो उनका प्रोग्राम जो है वो that is for one year only. वो ट्वेल्थ का बोर्ड, स्कूलिंग, NDA और एसएसबी की प्रिपरेशन साथ साथ में करते हैं। So that is this program. Fine. So these were the basic program जो कि यहाँ पर uh, मतलब Nimbus Defence Academy में NDA के लिए रन किए जाते हैं। And now today I am going to bring you some special offers for the NDA aspirants, जो NDA की प्रिपरेशन करना चाहते हैं उनके लिए कुछ स्पेशल ऑफर्स मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, right. You can just have a look, right. First of all जो मैंने आपको बताया जो टेस्ट सीरीज है, पंद्रह मॉक टेस्ट की जो टेस्ट सीरीज है, that test series is free of cost available to all the aspirants. आप लोग Nimbus Academy की जो है मोबाइल एप्लीकेशन है, you can download the mobile application and register there for the free mock test. So mock test जो आपको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर अवेलेबल रहेंगे, यू कैन गो थ्रू, वहां पर वीडियो कोर्सेज भी अवेलेबल रहते हैं, शॉर्ट टेस्ट भी अवेलेबल रहते हैं, बट दिस ये जो मॉक टेस्ट सीरीज है, full length mock test series, that will be available to you free of cost. You don't have to pay anything for that. So next, uh, there's one batch that is we are uh, coming up with the uh, unique initiative, right? We want uh, to maximize our results और हम चाहते हैं कि जो डिजर्विंग कैंडिडेट है, जिसके अंदर पोटेंशियल है, जिसके अंदर जील है कि मुझे डिफेंस में जाना है, मुझे NDA क्लियर करना ही करना है, अगर ऐसे एस्पिरेंट्स हैं, ठीक है, right. So in North India we run a batch of hundred students, right, hundred dedicated students जो कि उनको डिफेंस में ही जाना है, ठीक है। वो कहते हैं ना कि जिसके अंदर कीड़ा है कि मुझे फौज में जाना है, मुझे NDA में NDA ही ज्वाइन करना, मुझे ऑफिसर ही बनना है डिफेंस में, राइट। तो ये उन बच्चों के लिए, so that is free online coaching, right, for hundred students that is provided by Nimbus Defence Academy. और वो स्टूडेंट्स जो है वो डिफरेंट रीजन से हम जो है वो शॉर्टलिस्ट करते हैं। We take up twenty students from Himachal, Himachal से बीस बच्चे लेते हैं। We take twenty students from Punjab, we take twenty students from Haryana, because ये जो नॉर्थ India का रीजन है यहां से मैक्सिमम स्टूडेंट्स जो है वो they have aspiration to become officers, fine. And then we also take up the 40 students from Chandigarh institution, right, local Chandigarh के schools हैं. We take up 40 students and they are trained free of cost at Nimbus Defense Academy, right? One of the best trainers, they guide you, they train you and they bring out the best from you.
Right? तो आपको the only thing is you need to follow our experts. हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं उनको डेडिकेटली आप फॉलो करोगे, you will definitely be successful, nobody can stop you, right? Next अगर बात करें, जो डिफेंस पर्संस हैं, उनके वार्ड्स के लिए, उनके जो बच्चे हैं उनके लिए 20% डिस्काउंट रहता है across all the courses. 50% discount for all Sainik school and military school students. Military school, जैसे राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल्स रहते हैं, राइट, और जो सैनिक स्कूल्स हैं उनके जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए 50% फीस वेवर, फी वेवर रहता है, because these are the candidates यार, उनका मतलब एक ही सपना है कि मुझे फौज में जाना है, राइट। तो उन बच्चों को हम भी सपोर्ट करते हैं कि देखिए आपको जाना है तो we are with you, we are always going to help you out, right. 10% discount for the students, meritorious students, उनका 80% एंड अबव जिनका स्कोरिंग है उनको 10% डिस्काउंट रहता है। Then 20% fee waiver for the student scoring 90% and above in 10th and 12th. 10th या 12th में अगर 90% एंड अबव है, 20% fee waiver will be there, right. So, uh, and, uh, then 25% fee waiver for the NCC cadet, जो उनके पास एनसीसी है, राइट, स्कूल या कॉलेज के uh, अंदर जो एनसीसी सर्टिफिकेट है, ए बी सी जो कैटेगरी का सर्टिफिकेट है, you get 25% fee waiver for that, right. So our aim is basically to help you guys, right. आप लोगों में अगर जज्बा है, जुनून है कि मुझे NDA क्लियर करना है, मुझे डिफेंस में, फौज में जो है वो ऑफिसर बनना है, so there should not be any barrier, कोई बैरियर नहीं होना चाहिए। We are always here to help you out, right, with one of the best quality content and study notes, right. So for any details, any, any sort of help you want, right, we are here, uh, Nimbus Defence Academy. We are based in Chandigarh. You can get in touch with us. Uh, these are the contact details, 8558 000 333. We are based in Sector 34, Chandigarh, right? So कोई भी information, कोई भी आपको help चाहिए तो you are most welcome, and we wish to see you as an officer in future. Good luck, all the best. Jai Hind.